हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा है आप लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, गणेश चतुर्थी के अवसर पर आप सबका बहुत बहुत स्वागत है और बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको और बधाइयाँ। ये देखिए, गणेश जी की मूर्ति सब लोग ले जा रहे हैं पूरे गाजे बाजे के साथ, पुष्प की वर्षा करते हुए। और ये जो वीडियो है ये कल का है, यानी 18 सितंबर के सुबह का। लोग बहुत ही देखिए कितनी अच्छी तरह से एक रस्सी स्ट्रिंग के सहारे एक कतार में जा रहे हैं ताकि आती जाती ट्रैफिक को कोई बाधा ना पहुंचे। ये अच्छी बात है। तो सभी अपने अपनी खुशियां जाहिर करते हुए भगवान गणेश का स्वागत करते हुए, तो बस अब गणेश जी की स्थापना की जाएगी और फिर पूजन भी होगा। तो उम्मीद है आप लोग भी गणेश जी की मूर्ति अपने अपने घर में ज़रूर रख कर उनकी पूजा कर रहे होंगे। तो दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपसे उम्मीद है कि आप ज़रूर लाइक करेंगे, क्योंकि आपकी लाइक करने से मुझे बहुत प्रोत्साहन प्राप्त होता है। तो ये देखिए, बस ये काफिला आगे बढ़ रहा है। इस तरह मैं भी दिन भर व्यस्त रही और शाम को अपॉइंटमेंट लेकर पार्लर पहुंची, क्योंकि वैसे ही वहाँ बहुत भीड़ थी और कुछ फेशियल वगैरह करा कर और मैनिक्योर और पेडिक्योर भी करवाया। और ये देखिए, मैनिक्योर करने के बाद नेल पॉलिश भी लग गई। और फिर शाम को वापस आकर डिनर बनाने के बाद बस मोदक बनाने की तैयारी थी और भी बहुत सारे व्यंजन बनाने थे। हालांकि उन सब व्यंजनों का वीडियो मैं नहीं ले पाई क्योंकि काफ़ी काम करना था, लेकिन ऊपर से कई बार जब भी आवाज़ आती तो झांक कर ज़रूर देखती और लोगों की खुशी में खुद भी शामिल हो जाती, क्योंकि लोग इतने लीन हैं बिल्कुल उत्सव में और गाजे बाजे से तो आकर्षण उसका था होता ही है। तो झांक कर कई वीडियोस मैंने लिए और आज के दिन एक के बाद एक कई गणपति का स्वागत करते हुए लोग दिखे। तो उसके बाद अब जो ये वीडियो है दोस्तों, ये नाइनटीन आज की सुबह, आज के दिन का है। और जैसे सुबह की शुरुआत हुई बहुत ही फेस्टिव मूड में, सुबह सुबह जल्दी जल्दी सारे काम करने के बाद, सारी सफाई करने के बाद, फिर किचन में भी बहुत काम करना था, फटाफट सब काम किया। मोदक भी आज ही बना, भगवान को अर्पित किया और कितना कितनी भी सफ़ाई कर लो, लेकिन लास्ट मोमेंट की बहुत सारी सफाइयाँ हो जाती हैं, काम हो जाता है। तो वो सारे काम करते करते फिर शाम हो गई और शाम को बच्चों के आर्ट क्लास लेने के बाद पूजा पाठ जल्दी जल्दी करके फिर हम लोग भी थोड़ा नीचे उतरे और गणपति मंडप में गए और फिर दर्शन किया। और वहाँ देखिए कितनी भीड़ है। ये शाम का समय है और गणपति दर्शन के लिए लोग बिल्कुल पंक्ति में खड़े हैं। तो कई गणपति थे जगह जगह लोगों ने गणपति का, की स्थापना की है। तो इस तरह पूरा समय ही फेस्टिव मूड में आज का दिन तो वैसे ही मुंबई में बहुत खास होता है। चारों तरफ़ चहल पहल और उत्सव का माहौल है। ये देखिए अब हम लोग मंदिर में आ गए हैं। मंदिर, गणपति मंदिर है और देखिए कितना सुंदर सजा है, बिल्कुल ताज़े गेंदे के फूल से सजा हुआ मंदिर। और यहाँ भी लोगों की भीड़ है। हालाँकि इतनी भी भीड़ नहीं थी कि धक्का मुक्की हो। और ये देखिए मैं भी जा रही हूँ गणपति दर्शन के लिए। और ये रंग भी बिल्कुल केसरिया हो गया है। रात का समय है। तो इस तरह से दर्शन करने के बाद हम लोग घर वापस पहुँचे और फिर बाकी जो काम था, क्योंकि अभी दो चार दिन तो उत्सव का माहौल रहेगा तो बस उसी में भी व्यस्तता रहेगी। तो बताइएगा दोस्तों, आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया भी ज़रूर दीजिएगा। तो बस अभी हम लोग गणेश मंदिर में ही हैं। इसके बाद फिर हम लोग दूसरे मंडप में जाएँगे। तो एक के बाद एक कई मंडप हैं और सब जगह आरती हो रही है, आरती का समय है। यहाँ आरती हो चुकी है और चारों तरफ़ ये देखिए मंदिर का परिसर आपको दिखा रहे हैं, कितना सुंदर मंदिर बना हुआ है। और मंदिर से वापस आने के बाद ये देखिए मैं खड़ी हूँ अपने एंट्रेंस पे। तो आज मैंने ये ड्रेस भी पहनी और थोड़ा सजने संवरने का भी मौका मिला। तो ये देखिए अब मैं आप वापस अब अपने बेडरूम में आ गई हूँ। अब जल्दी से चेंज करने के बाद फिर किचन में जाना है। तो इस तरह से आज का वीडियो अब समाप्ति की ओर है दोस्तों। आशा है आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। और बस इसके साथ ही मैं आपसे इजाज़त चाहूँगी। इसके साथ कुछ फ़ोटोग्राफ्स भी मैंने संलग्न किया है, उसे भी देखिएगा। उसमें गणपति भगवान के कुछ फ़ोटोज़ हैं।
बस मुस्कुराने का कोई समय नहीं होता है, बस मुस्कुराना ही चाहिए। ये देखिए मोदक कितना सुंदर लग रहा है, मोदक बिल्कुल चमक रहा है और ये भगवान के लिए भोग है और उनको भोग लगाया था तो सोचा एक वीडियो उसका ले लूँ। बल्कि आज का मोदक और भी अच्छा बना था, स्वादिष्ट भी और बिल्कुल परफेक्ट बन गया था। ये और बात है कि मैंने उसका वीडियो नहीं लिया और समय ही नहीं मिला तो फिर कभी। तो बस दोस्तों यही अंत करना चाहूँगी। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, अपना ख्याल रखिएगा और अपने दोस्तों का भी ख्याल रखिएगा। शुक्रिया।